नमस्कार दोस्तों मम्ता की रसोई में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं मीठी मट्री जो खास करके करवा चौत पे बनाई जाती है और आईए देखिए कैसे बनती है और इनमें की चीजों की जरूत होती है और सबसे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है क जितना मैंने मैंदा लिया है उतना ही मैंने चीनी लिया है दोनों बराबर मात्रा में ले लिया है ये लिया है मैंने सुध देशी घी मोयन के लिए और यहाँ पे मैंने ले लिया है कद्दू कस किया हुआ नारियल है सुखा नारियल है ये आपसनल है आप चाहे तो ले नही बहुत अच्छी होती है पर मोयन में अगर सूध देशी घी लेंगे तो बहुत ही अच्छी मट्री बनेगी और टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है तो ये चलिए करवा चोथ के लिए बनाते हैं इस्पेसल मीठी मट्री तो सबसे पहले क्या करते हैं कि बड़ा सा बाउल ले मैं डालने के बाद मोयन के लिए घी डाल देती हूं ये घी मैंने डाल दिया है आप चाहें तो यहां पर रीफाइंड ओयल का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर जो तेल आप खाते हो उस तेल का यूज़ कर सकते हैं पर सरसो का तेल नाले तो इसमें अब अच्छे से मैं मिल गी को मौयन को अच्छे से मिलना आटे में जरूरी होता है तो मैं अच्छे से मिला देती हूं और यहां पे देखे मैंने मौयन को अच्छे से मिला दिया घी को अच्छे से मिक्स कर लिया और यह मुठी सी बन रही है तो हमारा मौयन बिल्कुल परफेक्ट है और अब मैं जोबन के तयार है अब इसे में ढखके रख दूँगी रेश्ट के लिए और मैं इसे 20 मिनट ऐसे ही छोड़ दूँगी तब तक मैं चासनी अपनी तयार कर लेती हूं चासनी के लिए मैंने गैस पे फ्राइंक पेन रखा और चीनी डाल दी और चीनी डालने के बाद मैंने थो यह देखिए इसमें टाइम लगता है थोड़ा तो इसको चलाते हुए बनाएंगे यह देखिए और अब जब तक हमारी चासनी बनके तयार होती है तो 20 मिनट हो चुके हैं तो मैं अपना मठ्री तयार कर लेती हूँ बनाके मीठी मठ्री और यह देखिए छोटा सा लोई मैंन घुलों से ही बना रही हूँ यह देखिए थोड़ा सा दबा दबाके ऐसे मठ्री तयार कर लेंगे ओ कि आप देख सकते हैं मठ्री थोडी सी मोटी है पूर्डी जैसी नहीं है पूरी ज्यादा पतली होती है और मठ्री bishopि यह देखिए इसी तरह से में सारी मठ्री को बना लोंगी यह देखिए इसकी मोटाई आप देख सकते हैं कि इतनी मोटी है यह और यहां पर मेरी आठ मठरी बन के तयार हो गई है उतने आठे में और अब हम देख लेते हैं अपनी चासनी को कि इसमें तार बन रहा है कि नहीं तो आप देख सकते हैं इसमें तार बनने है तो अब हम गैस को बंत कर लेंगे को एक साइड में रख लेंगे ताकि चासनी थोड़े हो Jadi हो जाए हम बिल्कुल गरम चासनी में अपनी मश्री नहीं डालेंगे कोड़ी सी छाशनी होनी चाहिए और ये देखिए अबे मैं मत्री को तल के नत्रे हैं चैनल रही हूँ और मठ्री को मैं बिल्कुल मीडियम टू लो गैस पे तलूँगी जो गैस की फ्लेम है वो medium to low होनी चाहिए और मठ्री को जितना ही medium गैस पर तलेंगे उतनी ही मठ्री खस्ता बनेगी और यह पर गैस को मैंने medium कर रखा है बहुत ज़्यादा गरम में मठ्री को तलेंगे तो उपर से जल जाएगी अंदर से होगी नहीं और क्रिस्पी भी नहीं बनेगी यह देखिए और एक बार की मठ्री तले में हमें 8-9 मिनिट लगे है और अलट पलट के अच्छे समय ने तल लिया है देखिए कितना अच्छा golden कलर आ गया है और हम मैं मठ्री को निकाल दे रही हूँ बाहर यह देखिए और इसी प्रोसेस से मैं बाकी की भी मठ्री को दल लूँगी आप इस मठ्री को बहुत ही आसानी से बना सकते हैं यह देखिए यहाँ पर मैंने सारी मठ्री को दल लिया है और बहुत ही क्रिस्पी बनी हुई है बहुत ही अच्छी यह देखिए, अब हम गैस को बंद कर लेते हैं और यहां पे हमारी चासनी भी ठंडी हो चुकी है, हलकी सी गुन-गुनी है, तो हम इसमें एक-एक मठरी डालेंगे और इसको अच्छे से डिप करेंगे, यह देखिए, इसको अच्छे से डिप करते जाएंगे, अगर आपकी चासनी रखने के बाद थोड़ी सी गाड़ी हो गई है, तो आप उसमें एक से दो चम्मच पानी डालिए और फिर से उसे गरम कर लीजिए, फिर से आपकी चासनी सही हो जाएगी, यह देखिए, अब हम मठरी को बाहर निकाल लेंगे, अभी चासनी थोड़ी सी पतली लग पर बाद में बिल्कुल सुख जाएगी और मठरी पे चपक जाएगी, इक सार भोलेगी इसमें पूरी तरह से, यह देखिए, बाकी की मठरी भी मैं डाल दे रही हूँ, और इसके ऊपर से में यह नारियल थोड़ा सा डाल देती हूँ, यह नारियल इसमें चपक जाता है, और बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में, और अगर आपको नारियल पसंद है तो आप डाल दे, नहीं तो नहीं भी डालेंगे, तभी मठरी बहुत टेस्टी बनती है, यह देखिए, और यहाँ पे यह बाकी की मठरी को भी मैंने अलट पलट के चासनी में डुबा लिया ह और इसे भी मैं निकाल देती हूँ, यह हमारी मठरी कैसी लगी आपको, आप इसे करवा चक पे जरूर बनाईए, बहुत ही डिलिसेस बनती है, और हमें कमेंट करके बताईए कि आपने कैसी बनाई, आपकी कैसी बनी और आपको कैसी लगी, हमें आपके कमेंट का इंतजार रहता है, और यहाँ पर देख सकते हैं, आप मैंने सारी मठरी तयार कर ली है, यह देखिए, इसके उपर से भी मैं थोड़ा सा नारियल डाल देती हूँ, आप इसे इस्टोर करके भी रख सकते हैं, किसी भी जब यह पूरी तरह से सूख जाए, तो किसी भी एर टाइट डबे में डाल के, आप इसे रख सकते हैं, एक महीने तक खा सकते हैं इसे रख के, और हमारी वीडियो अच्छी लगे, तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबा न भूलें, बाई बाई दोस्तों,